Hello welcome back students, सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, मैं आपको आपके English कैसे स्ट्रांग हो इसको लेकर के बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं, चैनल पे हैं, और यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप उन सारे वीडियोस को देखें, आपकी English काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी, आपके अंदर स्ट्रांग विल आ जाएगा, English को बोलने की इच्छा शक्ति काफ़ी ज़्यादा जग जाएगी। तो चलिए उसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ाते हैं। हम लोग सीखेंगे कि कैसे सेंटेंसेस को emphatic बनाते हैं। वैसे emphatic पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखना, तब ये सारे सवाल आपसे बन पाएंगे। ये एक प्रैक्टिस सेट के रूप में मैं आपको आ, कुछ सवालों को दे रहा हूँ, इसको आपको emphatic बनाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप जाइए चैनल पे जो वीडियो है emphatic के, emphatic with do does did, आप जाके खोज लीजिए और वहाँ से आप उन वीडियोस को देखिए, आपको सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। और चलिए फ़िलहाल हम लोग देखेंगे कि इसको हम लोग कैसे emphatic में चेंज करते हैं, ठीक है। ये है नॉन emphatic, आपको बनाना है emphatic. इन सारे सेंटेंसेस को emphatic बनाना है, ठीक है। तो देखिए, जो जो भी emphatic के वीडियो देखे होंगे उनको कोई दिक्कत समस्या नहीं होगी। मैं ब्रीफ में बताते जाऊंगा कि कैसे चेंजेस करने हैं, ठीक है। You beat Ram, तो सब्जेक्ट यही रह जाएगा। यदि भी वन रहे तो आप डू का प्रयोग करिए और जो वर्ब है उसको रहने दीजिए। You beat Ram, you do beat Ram, ये सेंटेंस emphatic हो गया, ये नॉन emphatic है, ठीक है। श्याम प्लेस, तो सब्जेक्ट जो है उसको लिख दीजिए श्याम। अब जब यहाँ भी फाइव रहे, भी फाइव का मतलब होता है वर्ब में एस या ई एस रखना, तो एस या ई एस लगा हुआ यानी ये वर्ब फाइव है, तो उसमें आप डज का प्रयोग करिए। उसके बाद भी फाइव नहीं लिखेंगे, भी फाइव चेंज हो जाता है भी वन में, तो यहाँ हो जाएगा play. Shyam plays, Shyam does play. They danced, यदि भी टू मिल जाए स्टूडेंट्स, मैं शॉर्ट ट्रिक से बता रहा हूँ, यदि भी टू मिल जाए तो वहाँ आप सब्जेक्ट के बाद डीड का प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले सब्जेक्ट भी टू है तो यहाँ आप डीड का प्रयोग करिए, और डीड जब लग जाएगा तो भी टू बदल जाता है भी वन में, तो डांस का डांस का हो जाएगा डांस। नेक्स्ट you played, यहाँ भी देखें भी टू है, ठीक है। सबसे पहले आप सब्जेक्ट देंगे यू। अब देखना जब भी टू रहे तो सब्जेक्ट के बाद आप डीड का प्रयोग करेंगे, ठीक है। अब भी टू बदल जाएगा भी वन में जब डीड का प्रयोग करेंगे, प्लेड का हो जाएगा प्ले। सिंपल, सिंपल तरीका मैं बताता हूँ इसको चेंज करने का। आप जाइए और चैनल पे जो emphatic with do does did है उसको आप देख डालो, आपको सारे, आपके सारे कन्फ्यूजन्स खत्म हो जाएंगे। They go there, सबसे पहले सब्जेक्ट आप दे दीजिए, भी वन रहे तो आपको डू का प्रयोग करना है, उसके बाद जो वर्ब है उसको लिख दीजिए, बाकी जो है उसको चढ़ा दीजिए। They go there, they do go there, they will beat you. सबसे पहले सब्जेक्ट। अब देखना ये फ्यूचर टेंस में थोड़ा सा चेंज होता है कि विल जो है emphatic बनाना तो ये विल बदल जाता है सेल में, यानी उल्टा कर देना। They shall beat you, simple है। आई टीच यू, तो सब्जेक्ट दीजिए आई, जब भी वन रहे तो उसके बाद सब्जेक्ट के बाद डू देना है, और फिर जो सब्जेक्ट है वो रख दीजिए, और फिर ऑब्जेक्ट। दो मिनट में सारे सवाल बन गए। क्यों? क्योंकि मैंने emphatic पे इतना शानदार वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को देखो स्टूडेंट्स, ये काफ़ी हेल्पफुल होंगे। इधर उधर समय यूट्यूब पे गवाते हो, आप चैनल पे आइए और वीडियो देखिए। You beat Ram, you do beat Ram, Shyam plays, Shyam does play, they danced, they did dance, you played, you did play, they go there, they do go there, they will beat you, they shall beat you, I teach you, I do teach you. तो बच्चों बहुत सारे सेंटेंसेस को emphatic में आप बना सकते हैं, बदल सकते हैं। Thanks for watching, इतना समय देने के लिए, और बेहतरीन वीडियोस हैं चैनल पे। मैं वादा करता हूँ आपकी English काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। आप चैनल को देखो, सारे वीडियोस को देखो। Thanks for watching.